ओम श्यंति हम भगवान के बच्चे हैं हम आदी देव प्रजापिता ब्रह्मा के भी बच्चे हैं हम इस धरा पर दो यूग तक महान देवता रहे स्ष्टी के अनेक जन्मों में हमने हीरो पार्ट वजाए हम कितने रोयल हैं जैसे ब्रह्मा बाबा बहुत रोयल थे वैसे हम उसके बच्चे भी रोयल हैं याद होगा आपको बाबा को देखकर राजा लोग कहा करते थे कि दादा जी भगवान से साइद भूल हो गई राजा बनाना चाहिए था आपको और बना दिया हमें बाबा का चलना उनका बोलना उनका व्यवार उनका खान पान उनकी महान रोयल्टी की जलक दिखाता था सब परमित छाप पड़ती थी उन्हें सभी लोग देखते ही रह जाते थे जिनोंने साकार में ब्रह्मा बाबा को देखा वो जनते हैं वो कितने रोयल्टी थे नैन उनको देखते हुए ठकते नहीं थे उन पर भी एक टिक हो जाते थे जैसे सिव बाबा सभी को बहुत आकर्शित करते हैं वैसे ब्रह्मा बाबा की परस्नल्टी भी बहुत आकर्सकती हम उनके बच्चे हैं हम भी बहुत रोयल्ट हैं तो हमें भी अपने रोयल्टी को कायम रखना है और ये तभी संभव होगा जब हमें ये नुशा चड़ा रहे हम भगवान के बच्चे हैं हम आदिदेव ब्रहमा के बच्चे हैं हम विश्व की महानात्माएं हैं हम विश्व महराजन बने थे हमने कितने बड़े-बड़े काम किये हैं तो अगर हम इस स्वमान में रहेंगे तो सच मुच्च हम बहुत रोयल रहेंगे हमारी द्रष्टी से हमारे व्यवार से हमारे चलने से हमारे बोल से हमारे खाना खाने के तरीके से सब को रोयल्टी नजर आएगी तो याद रखेंगे जो रोयल होते हैं वो किसी से कुछ मांगते नहीं जो रोयल होते हैं उनकी आ कहीं भी उनको आकर्षन नहीं होता, किसी से भी कुछ लेने की कामनावे नहीं करते हैं, किसी की पर्सनल्टी की और वे जुकते नहीं हैं, हम बहुत रोयल हैं, हम भी अपने को इच्छा मात्रम अविद्या बनाएं, किसी से कुछ भी लेने की च्छा नहीं हो, और मांगना ये तो भिखारी पन है, ये तो एक बैगर की पहचान है, जो बहुत महानात्माएं हैं, उन्हें अपने को चेक कर लेना चाहिए, कि मन में भी मांग नहीं हो, चाहे धन की मांग, चाहे वस्तमों की मांग, चाहे साधनों की मांग, चाहे मांसमान की मांग, चाहे हमें चांस मिले अवसर दे इसकी बार-बार मांग करना, रोयल आत्माओं का ये लक्सन नहीं है, जो रोयल होते हैं, वे तो अपने को योग्य बनाते हैं, और अपनी शान में इस्थित रहते हैं तो जो इस अलोक इक्ष्यान में इस्थित रहते हैं जिरोंने अपने जीवन को योगिताओं से भर लिया होता है उन्हें सब कुछ स्वत ही प्राप्त हो जाता है उन्हें मांगने की आवश्यक्ता ही नहीं रहती हम सब जानते हैं बाबा ने पहले दिन से हमें ये एक बहुत सुन्दर बात बार-बार कही बच्चे तुम किसी से कभी भी कुछ मांगो नहीं फिर लोग पूछते थे कि मांगेंगे ही नहीं तो हमें सब कुछ कैसे प्राप्थ होगा तो बाबा उत्तर देते थे तुम्हें प्राप्थ होगा योगबल से तो आओ हम सभी बहुत रोयल बने अपनी चाल से अपने बोल से व्यवार से रोयल्टी की जलक रोयल्टी की चाप दूसरों पर छोड़ें तो आज सारा दिन अभ्यास करेंगे परमधाम में ज्यान सूरिये की केरणों के नीचे रहने का और याद करेंगे ज्यान सूरिये की केरणे लेकर संसार में फैलाने से संसार से माया के कीटानों नस्ठ हो जाते हैं आज सारा दिन हम ये महान सेवा करते रहेंगे तो बहुत बड़ा योगदान इस अंसार को इस प्रकरती को प्योरिफाई करने में हमारी ओड से प्राप्त होगा ओम स्यंति